बश्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है, तो बेबी फ्रॉक के सेकेंड पार्ट में हमने आस्तिन कम्प्लीट कर लिया था, यह हमारा थर्ड पार्ट है और इसमें हम इसका घेरा बनाएंगे, तो हमने यहां तक कम्प्लीट कर लिया था, चुकि हमारे करेंगे, अब देखिए, हमने यहां तक गुनाई कर लिया है, तो अब की हम लास्ट के छे फंदों को उधारेंगे, यानि कि जो हमारे बॉर्डर के फंदे थे, उसे हम उधार देंगे, तो देखिए, छे फंदों को हमने उधार दिया, इन छे फंदों को हम दूसरी सलाई में ले लेते हैं, तो हमने इन छे फंदों को दूसरी सलाई में ले लिया, अब है कि अब हमें क्या करना है कि एक फंदा पीछे वाली सलाई से याणि पीछे वाले पले से अब यह भी ध्यां देजेगा कि बटन होल वाला जो में पाठ है वो उपर होना चाहिए एक wann AUDIENCE से और एकismo हम पीछे वाली सलाई से और एकस शलाई से लेए finish दोनों को एक साथ लेके उल्टा फंदा बना लेंगे यहां पे हम देखिए दोनों पार्स को आपस में जोड़ रहा हैं दोनों सलायों से एक-एक फंदा लेंगे और दो का एक का देंगे दोनों सलायों से एक-एक फंदा लेंगे और दोनों को एक साथ लेके उल्टा बन लेंगे तो दोनों पार्ले आपस में जोड़ जाएंगे देखिए इस सलाय को हम अटा देते हैं देखिए यह दोनों पार्ले आपस में जोइंट हो गए देखिए फ्रैंड हमारे पास यहां 22 फंद्妹 थे छे फंदे ऊपर थे 16 फंदे बढ़ है तो हूए 22 फंदे एक फंदे यह दिवाइडर का यानि एक साइड में तेज फंदे है और इस साइड में 30 फंदे है तो दोनों मिलके हो गया 46, 46 फंदे और 6 फंदे हमारे बार्डर के हमने इन दोनों को ऐसे उपर रखा और दोनों को एक कर दिया तो 12 से ये 6 हो गया तो 6 फंदे बार्डर के यानि 52 फंदे हमारे इधर है और इधर हमारे पास 16 फंदे थे 36 फंदे दोनों साइड से बढ़ गया यहां हो गए 48 फंदे एक साइड एक फंदा इस डिवाइडर से और एक फंदा इस डिवाइडर से यानि 50 फंदे हमारे यहां पे हैं और 52 फंदे यहां पे हैं हमने दोनों पल्लों को आपस में जोड दिया और यहां पे हम मारकर लगा देंगे अब यहीं से हम काउंट करना शुरू करेंगे अब तेखिए तीन लाइन इधर है और तीन लाइन इधर है और जब हम दोनों पल्लों को जोड लेंगे तब हम या तो सर्कूलर निडिल से बना या फिर दोनों को हम एक साथ अगर बुनेंगे तो हमें या तो सज गुला नेजिले बनाना होगा या फिर गले वाली स्लाइसे यानि जिसके दोनों पॉइंट नुकीले होते हैं जो दोनों सीरे नुकीले होते हैं ऐसे हमको स्लाइसे बनाना होगा तो क्या हमने यह तीन धारियां बना लियां और तीन धारियं और बनाएंगे यानि हमुझे लाइन और बुलेंगे अब देखिये अगर हम यहां उल्टा बनेंगे तो हमारी यह धारिय anderes बनेंगे इसलिए अब्हों सरकूला निजिल लगाते हैं और सभी फंदों को सीधा बले क्योंकि सर्कूलर निडिल में हमारा बैक नहीं होता है हमें सिर्फ सामने की तरफ से ही बुनना होता है तो बैक वाला पोशन भी हमें ऐसे ही बुनना होगा यानि कि इस लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे अब देखिए फ्रांस यदि हमने आस्तिन नहीं बनाया होता और पहले घेरा बना लिया होता तो देखिए ये दोनों हिस्से जूड़ जाते और उसके बाद हमें आस्तिन बनाने में बहुत तकलिफ होती है तो अब हम बैक पार्ट को भी इसी के साथ ही बुन लेंगे तो पूरी राउंड में बुन के दिखाते हूं तो देखिए फ्रेंड्स हम मारकर के पास आ गया है तो पिछली लाइन में हमने सभी फंदो को सीधा बुना अब की इस लाइन में हमें सभी फंदो को उल्टा बुनना होगा तब ही हमारा यह धारी बनेगा हमें अब एक लाइन सीधा बुनना होगा और एक लाइन उल्टा तो यह हमारा चौथा धारी बनने जा रहा है तो इसी तरह दो धारी और बना के मैं आपको दिखाते हूं तो देखे फ्रांस छे उल्टे फंदो की धारी आ गई है और हम अपने स्टार्टिंग पॉइंट पर आ गया है तो अब क्या करेंगे कि एक फंदे को हम अब उन दूसरी और करेंगे एक फंदे को हम सिंप्ली सीधा बनेंगे और दूसरे फंदे में हम दो फंदा बनेंगे एक बार आगे से और एक बार इसी फंदे में बैक साइड से, अगला फंदा सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदे में हमें दो बार बुनना है, एक बार फंद से और एक बार बैक से, नेक्स्ट फंदा हमें सीधा बुनना है, अगले फंदे को हमें दो बार बुनना है, एक बा आगे से और एक बार इसी फंदे को भिना गिराए बैक साइड से तो इस समय सराइब पे हमारे 102 फंदे हैं और इस तरह करने से 51 फंदे बढ़ जाएंगे तो हो जाएंगे 133 फंदे पूरी लाइन हमें इसी तरह बुढ़ना है एक बार बुढ़ना है और अगले फंदे को दो बार बुढ़ना है तो इस तरह हमारे फंदे बढ़ जाएंगे तो ये लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट्स हम अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे आ गया है और हमने 51 फंदे बढ़ा लिये हैं अब हमारे पास है 153 फंदे और जो हमने डिजाइन डाला है इसे बनाने के लिए चाहिए 6 के मल्टिपल फंदे और एक फंदा एक्स्ट्रा चुकि ये दोनों सिरा खुला हुआ है तो हमें बनाने के लिए चाहिए 6 के मल्टिपल फंदे और एक फंदा एक्स्ट्रा लेकिन घेरे में ये दोनों सिरे आपस में जुले रहेंगे तो ये एक फंदा जो है वो कॉमन हो जाएगा उस दशा में हमें चाहिए यानि घेरे पे हमें चाहिए सिर्फ छे के मल्टिपल फंदे हमारे पास है एक सो तिर्फंदे और डिजाइन बनाने के लिए चाहिए हमें एक सो छप्पन फंदे छे के मल्टिपल फंदे एक भी फंदा जादा नहीं तो हमारे पास तीन फंदे कम हो रहा है तो अब हम सबी फंदों को सीधा बनेंगे और तीन फंदा हम बढ़ा लेंगे कहीं पर भी हम तीन फंदा बढ़ा लेंगे क्योंकि हमें एक सो छप्पन फंदे चाहिए तो यह पूरी लाइन सीधी बनी जाएगी और तीन फंदे हम बढ़ाएंगे तो इतना करके मैं आपको दिखाते हूं कि तो देखिए फ्रेंण्स हम फिर स्टार्विश पॉइंट प्सेम पर लाका ना है तो हम दो लाइन और लाइन प्रेंद मित बनाया यानि पूरी राउंड एक और पूरी राउंड दो दो लाइन और हम दो राउंड और बनाने के बाद हम डिजाइन डालेंगे तो दो राउंड कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूं देखिए friends हमने एक ही राउन बनाया है और इतना ही पर्याप्त है अब हमें दूसर राउन बनाने के जाओत नहीं अब हम यहीं पर डिजाइन डालना शुरू कर देंगे तो देखिए हमारा उन अगला फंदा हम उनको हम अपनी तरफ कर लेंगे अगले फंदे को हम जाली देते हुए सीधा बनाये जाली देते हुए सीधा बनाया नेक्स्ट फंदा उल्टा जाली देते हुए उल्टा फिर तीन फंदो को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बनते हुए तीन का एक करेंगे फिर एक फंदा उल्टा तो इन्हीं छे फंदो को हमें दूराना है अब फिर हमारा उन हमाई तरफ है अग्ला फंदा जाली देते हुए सीधा फिर नेक्स्ट फंदा जाली देते हुए उल्टा फिर तीन फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बनते हुए तीन का एक करेंगे तीन का एक या अग्ला फंदा उल्टा फिर नेक्स्ट डिजाइन शुड़ू होगा अग्ला फंदा जाली देते हुए सीधा नेक्स्ट फंदा जाली देते हुए उल्टा फिर तीन फंदो को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बनते हुए तीन का एक कर लेंगे नेक्स्ट फं हम डिजाइन को रिपीट करेंगे उन हमारी तरफ है अगला फंदा हमें सीधा बुनना है तो जाली देते हुए सीधा अब उन दूसरी तरफ है अगला फंदा हमें उल्टा बुनना है तो जाली देते हुए उल्टा जाली देते हुए उल्टा अब फिर तीन फंदो को एक साथ लेना है और उल्टा बुनते हुए उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेना है तीन का एक किया नेक्स्ट फंदा उल्टा तो हमारा डिजाइन पढ़ना शुरू हो गया है थोड़ा सो और देख लीजे देखिए उन हमारा हमारी तरफ है अगला फंदा हम जाली देते हुए सीधा बुनेंगे फिर उन दूसी तरफ है अगला फंदा जाली देते हुए उल्टा फिर तीन फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे तीन का एक या अगला फंदा उल्टा तो पूरी सलाई में हमें इन ही छे फंदों को दोराना है तो line complete करके मैं आपको दिखाते हूं देखिए फ्रेंट्स मैंने लाइन कंप्लीट कर ली तीन फंदे उल्टा बुनने के बाद लास्ट फंदा यह उल्टा अब यहां पे तो हमने जाली दे ही दिया है यहां पे जाली पड़ा हुआ है तो देखिए फ्रेंट्स जब हमने यह दिजाइन आस्तिन पे बनाया तो डि नेक्स्ट लाइन में सभी फंदे सीधे और रॉंग साइट से सभी फंदे उल्टे तो इस तरह डिजाइन बनाने के बाद तीन लाइन बनता है फिर चौथे लाइन में डिजाइन पड़ता है तो हमने यह डिजाइन कंप्लीट कर लिया तो हमारा यह डिजाइन वाला लाइन कंप्लीट हो गया है तो अब हमें तीन लाइन सीधा सीधा बनना होगा तीन सीधे फंदो का राउंड हमें कंप्लीट करना होगा और चौथे राउंड में हम डिजाइन डालेंगे तो तीन राउंड कंप्लीट करके मैं आपको दिखाते ह तो देखिए friends हमारा तीन राउन कम्प्लीट हो गया है ऐसे पीछे से देखे तो देखे डिजाइन के बाद से एक दो और तीन लाइन उल्टे फंदों की तीन लाइन गई है यानि हमने अब इस लाइन में हमें डिजाइन बनाना है तो क्या करेंगे कि उनको हम अपनी तरफ कर तो जाली देते हुए सीधा बुनेंगे नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनना है तो जाली देते हुए उल्टा फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए तीन का एक जो डिजाइन है इसे के उपर हमें सेम बनाना है अगला फंदा उल्टा तो इन्हे छ छे फंदों को हमें पूरी लाइन में दूराना है, अगला फंदा जाली देते हुए सीधा, नेक्स्ट जाली देते हुए उल्टा, फिर तीन फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए तीन का एक करेंगे, अगला फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा जाली देते हु हम पूरी लाइन कम्प्रेट कर लेंगे तो यह हमारा दूसरा डिजाइन है और हम कुल सोला डिजाइन बनाएंगे यह हमारा दूसरा डिजाइन चला है और हम कुल सोला डिजाइन बनाएंगे तो सोला डिजाइन बना के मैं आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंड्स 15 डिजाइन हो चुका है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदर और पंदरा और हमने तीन राउंड सीधा सीधा गुन लिया है लेकिन अब देखिए हमारी अगर हम यहां से गिने ना पे तो 16 cm हो गया है और अगर जहां से आस्तिन अलग हुआ है वहां से देखिए तो यह देखिए 18 cm हो गया है यानि अब हमें सूलमा डिजाइन बनाने की जरुत नहीं है अब हम बार्डर बनाएंगे तो हम स्टार्टिंग पोईन्ट पे आ गए हैं और इस लाइन में हम सभी फंदो को इल्टा बनाएगे हम उल्टे फंदो की तीन धारी बनाएंगे बॉडर में हम उल्टे फंदो की तीन धारी बनाएंगे तो चुकि इसमें हम सिर्फ सामने की तरफ से ही बुनते हैं जब हम सत्कूलर निजल से बुनाई करते हैं तो हम सिर्फ सामने की तरफ से ही बुनते हैं तो हमें उल्टे फंदो की धारी बनाने के लिए एक राउंड उल्टा बुनना होगा और फिर एक राउंड सीधा तो इन ही दो राउंडों को हमें तीन बार दोहराना होगा याने कि एक बार उल्टा बुनेंगे फिर सीधा बुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे फिर सीधा बुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे और फिर छठे राउंड में सीधा तो इस तरह हम 6 round complete करेंगे तो 6 round बना के मैं आपको दिखाते हूँ देखिए friends मैंने 5 line बना लिया है और ये 6 line है और इसमें हम सबी फंदों को सीधा बनेंगे और साथ ही साथ close भी करते जाएंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे पीछे वाले फंदे को उठाके आगे वाले पे चड़ाते जाएंगे तो 6 round में हम सीधा बुनते हुए सबी फंदों को close करेंगे तो हमने सबी फंदों को क्लोज कर दिया अब इस फंदे को हम थोड़ा बड़ा करेंगे और गोले को इसमें से निकाल देंगे और इसे टाइट कर देंगे तो देखिए फ्रेंट्स हमारा फ्रॉक तैयार हो गया है अब हमें बस इसके आस्तिन की सिलाई करने है फेरे में हमें कोई सिलाई नहीं करनी होती है अब हमें सिर्फ आस्तिन में थूड़ी सी सिलाई करनी होती है तो हम चाहें तो सीधे की तरफ से कर सकते हैं चाहें तो उल्टे की तरफ से कर सकते हैं आपको जैसी सहुलियत हो आप कर सकते हैं करना चाहा है सीध्य की तरफ से उल्टे की तरफ से करना चाहा है तो उल्टे की तरफ से कैसे ही सिलाई कर सकते है कि ऊता शुछे हैvoir तो देखिए फ्रैंट्स, बेबी फ्रॉक बनके त्यार है, आप चाहें तो इस साइड को उपर कर सकते हैं, फ्रंट में रख सकते हैं, चाहें तो खुबसूरा सा बटन लगा के इस साइड को फ्रंट में रख सकते हैं, तो फ्रैंट्स, बेबी फ्रॉक त्यार है, आप भी आपको मेरा ये फ्रॉक डिजाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमली में शेर कीजिए थेंक्स फर वाचिंग